किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। अभी मैंने दो वीडियो आप लोगों को दिखाई थी। जो मेरी 304 नंबर की वीडियो थी वो जैविक कीटनाशक के बारे में थी, जो हमने अपने यहाँ खुद बताया था। उसकी संपूर्ण विधि मैंने 304 नंबर की वीडियो में दिखाई है, जिसका के लिंक ऊपर आ रहा है। उसके बाद मैंने एक बायो एजेंट की वीडियो बनाई थी जिसका नंबर था 305। किसान साथियों, मुझे इन वीडियो पर कुछ लोगों ने ये पूछा है कि क्या इनका असर है, आप उसका परिणाम भी दिखाएं। आज मैं उसके परिणाम आप लोगों को दिखाता हूं और ये भी बताऊंगा कि इनका प्रयोग किस प्रकार करना चाहिए, क्या सावधानी रखनी चाहिए और इससे आपको क्या फायदा। किसान साथियों, ये जो मेरा एक ड्रम है, इसमें मैंने ये बनाया था, जो 10 तरह के पत्ते लिए थे, जिसका के एक डॉक्यूमेंट भी 304 नंबर वीडियो में उसका लिंक है। इसको मैंने एक बार स्प्रे कराया अपने अमरूद पर, उसमें मात्रा रखी थी 20 लीटर में 500 ml। उसके बाद 15 दिन बाद मैंने जो जैविक Bioagents वाला था उसका स्प्रे किया था पेस्ट के लिए। अब मैं ये दिखाऊंगा कि क्या उन पौधों में किसी पर किसी कीट और किसी मकड़ी या किसी भी प्रकार के पेस्ट का असर है या नहीं है। आइए देखते हैं। ये जो मेरे अमरूद के पेड़ हैं, 60 पेड़ हैं इसमें। अब इन पत्तों पर कहीं भी मैंने, मैं रोज़ सुबह शाम इन्हें देखता हूँ और इन पत्तों पर कहीं भी मुझे किसी भी मकड़ी, किसी भी प्रकार का पेस्ट, कोई ख़राब कलर या कोई कटा हुआ नहीं मिला। इसका अर्थ ये हुआ कि जो हमारा जैविक कीटनाशक है उसने अपना पूरा कार्य किया है। आजकल जैसे जैसे ये देखिए, ये गेहूं का पकने शुरू हो जाएंगे तो वहाँ हरियाई कम हो जाएगी और जितने भी ये कीट हैं ये सब के सब बाग में आएंगे। आप देखिए मेरे बाग की जो चारों तरफ है, इसमें जितने भी पेड़ हैं कितने हरे भरे हैं। मैंने इसमें 500 ml 20 लीटर में लेकर एक स्प्रे कराया था, जो मैंने अपना Herbal pesticide जैविक कीटनाशक बनाया था। 10 पत्तियों के अलावा उसमें मैंने जो मेरा ये लगभग 160 लीटर का ड्रम था, इसमें मैंने 1 किलो हरी मिर्च, 1 किलो लहसुन, 1 किलो प्याज, 1 किलो अदरक अलग से डाला था।
इसे डालकर जब मैंने इसको स्प्रे किया तो बाकी पौधों पर तो सही रहा, लेकिन दो पौधों पर इसका विपरीत प्रभाव पड़ा। मैं आपको वो भी दिखा। ये देखिए, इस पौधे पर इस हिस्से में अगर आप देखोगे, ये जो असर है, ये ये जो गहरा है, चूंकि ये बहुत ही तेज होता है, तो ये देखिए इन पत्तों पर यहाँ से भी पत्ते गिर गए इसके। तो एक ये पेड़ है और एक ये अगले वाला पेड़ है और एक इससे पिछले वाला पेड़ है, इन पर थोड़ा असर आया है। और ये असर किस प्रकार है ये भी देख लीजिए आप। ये देखिए पत्तों पर ये लाल लाल हो गया, ये छोटे जो कोमल पत्ते थे ये गिर गए। ये क्यों हुआ? साठ पौधों में से ये दो या तीन पर ही क्यों हुआ और एक पर इतना असर आया? जब मैंने देखा तो मुझे बताया, जो मेरा जो सहायक है वो स्प्रे कर रहा था, उसने बताया कि यहाँ पर आते आते मेरा जो टंकी का नीचे का हिस्सा बच गया था। और अमूमन जो पीठ पर टंकी होती है वो उसे अच्छी तरह नहीं हिलाते, वहाँ कंसंट्रेटेड मात्रा हो जाती है और उसका असर पड़ा। इसके अनुसार अब मैंने ये निश्चय किया है कि जैसे डॉक्टर वोहरा बताते हैं कि मैंने कहा उसको कि अब 500 ml से इसे 300 ml ले आओ। 300 ml 20 लीटर के लिए यानी 15 ml अमरूद के लिए 15 ml प्रति लीटर आप इसकी मात्रा मिलाइए और आपके पौधों में कोई भी कीट नहीं आएगा। एक और मैंने एक्सपेरिमेंट किया है इस पर, जो मैंने बायोफोलियर स्प्रे पेस्ट के लिए मंगाया था, उसमें चार चीज़ें हैं, चार बायो एजेंट हैं। पहला है बेसिलस थुरिंजिएंसिस, फिर है Beauveria bassiana, Metarhizium anisopliae and Verticillium lecanii. ये चार बायो एजेंट उन्होंने एक जगह मिलाए हैं और इसका पाँच एम एल प्रति लीटर का जब मैंने स्प्रे कराया तो दोनों के ये करने के लिए कि भाई एक काम नहीं करेगा तो दूसरा भी करेगा, और अंतर रखा मैंने पंद्रह दिन का। तो मुझे ये लगा कि मेरे पौधों में कोई भी कीट नहीं है, जबकि दूसरे बाग में जिसमें नहीं किया उसमें कहीं-कहीं मुझे मकड़ी दिखाई दी, कोई ग्रास होपर कुछ नहीं है। उनमें मैंने, मेरा Herbal pesticide था, उस बाग में मैंने वो भी कराया था, लेकिन मैंने ये जो बायो एजेंट वाला है ये नहीं कराया था। उसके कुछ पौधों पर, मतलब एक परसेंट से दो परसेंट पौधों पर कहीं-कहीं मुझे एक मकड़ी घूमती हुई दिखाई दी, लेकिन उससे मुझे कोई नुकसान नज़र नहीं आया। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि अब मैं वो जो बायो एजेंट है उसका स्प्रे इन पौधों पर भी करूँ और देखता हूँ कि क्या असर होगा। किसान साथियों, जब भी आप प्रैक्टिकल करते हैं तो आपको कुछ नुकसान भी थोड़ा बहुत हो सकता है। इसलिए कोई भी नई चीज़ अपनाने से पहले उसे एक छोटे एरिया में करें। जैसे इस साठ पौधों में मैंने ये निश्चय किया है कि मैं कोई भी केमिकल पेस्टिसाइड नहीं करूँगा, जब तक नहीं करूँगा जब तक मुझे लगे कि मेरी पूरी फसल ही बर्बाद होने वाली है। क्योंकि सबसे अधिक नुकसान जो है ना कीटों से होता है, इतना डिजीज़ से नहीं होता। डिजीज़ के लिए हम नीचे कंट्रोल करते हैं, हम पैसिलोमाइसिस डालते हैं, हम रूट केयर के जितने भी बायो एजेंट हैं उनको डालते हैं, तो मुझे नीचे का कोई चिंता नहीं है। ड्रिप है, मैंने बहुत अच्छी तरह लगाई है, देखिए कितनी दूर पानी आता है और इस रिंग में, इस रिंग से ये पानी आता है बड़े आराम से और यहाँ पर नमी बिल्कुल भी हल्की सी नमी पहुँचती है। साथियों, एक और बात मैं आपसे साझा करना चाहूँगा। कुछ लोगों ने मुझे लिखा है कि हमने डॉक्टर राजन लेबोरेटरी से कांटेक्ट किया, उन्होंने कहा कि हम 10 लीटर से कम या 10 किलो से कम नहीं बेचेंगे इसको। उसका एक उपाय मैं बताता हूँ। एक है मेघधनुष बायो फर्टिलाइज़र जो अहमदाबाद में है, वो पूर्णतः घुलनशील पैकेट बनाते हैं। वे चार पैकेट आप ढाई ढाई सौ ग्राम के ले लीजिए, उससे आपका एक किलो मिल जा, बन जाएगा। तो तुषार पटेल हैं, उनसे बात कर लीजिए कि इसे हमें किस प्रकार कितनी मात्रा में डालना है। ये जो मैं नंबर दिखा रहा हूँ आपको स्क्रीन पर, इस नंबर पर आप उनसे बात कर सकते हैं, उनसे पैकेट मंगा सकते हैं, वो आपको चार पैकेट भी भेजेंगे। एक पैकेट मंगाइए बेसिलस थुरिंजिएंसिस का, एक मंगाइए बवेरिया बशियाना का, एक मंगाइए मेटारिजियम एनेसेपोली का और एक मंगाइए वर्टिसिलियम लेकानी का। उन चारों को आप एक जगह मिला लीजिए, जितनी इतनी मात्रा में जितनी वो बताएंगे, और उसका स्प्रे करिए तो ये उसी के बराबर होगा जो डॉक्टर राजन लेबोरेटरी का फोलियर स्प्रे फॉर पेस्ट के लिए है। तुषार भाई से मैंने कहा है कि जब मैंने पता किया तो उनके पास ये चारों बायो एजेंट हैं, लेकिन अभी पाउडर फॉर्म में है, शीघ्र ही में इसे उसमें लिक्विड फॉर्म में भी लाएंगे, यानी तरल अवस्था में भी लाएंगे। आप उनसे मंगाइए। और किचन गार्डनिंग वालों के लिए तो ये एक वरदान है, चूँकि घर में हमें कोई भी केमिकल पेस्टी या पेस्टिसाइड नहीं करना चाहिए, प्रयोग करना चाहिए। आप इनको करिए, उसके रिजल्ट साझा करिए, लेकिन पहले कुछ एरिया में किसी की भी कही हुई बात पर एकदम से मत चलिए। एक बात मैं और अंत में बताना चाहता हूँ, कि मैंने पहले वेस्ट डिकम्पोजर में भी ये बनाई थी दस पत्तियों का रस, उसका मुझे इतना असर नहीं लगा जितना कि मुझे ये पानी में इनको दो महीने मैंने रखा और उसमें अलग से मिर्च, हरी मिर्च, प्याज, लहसुन और अदरक डाला और ये वाकई मेरे को इफ़ेक्टिव लगा। बिना वेस्ट डिकम्पोजर के बनाकर देखिए, थोड़ी मात्रा में बनाइए और फिर उसका रिजल्ट साझा करिए। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।